Hello friends, welcome to our channel. So today in this video I am going to provide you the list of documents which is going to be required for your MNS interview. And ये जो documents हैं they are basically based on your previous year interview documents, जो कि 2020 के interview documents की list provide की गई थी along with the admit card of interview. So इस बार भी आपके साथ जो आपका जो interview Admit Card होगा उसमें आपको डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट मेंशन करके आएगा, जिसमें आपको सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाने पड़ेंगे फॉर your interview. सो, तो ये जो डॉक्यूमेंट्स मैंने इस वीडियो में जो प्रोवाइड किए हैं they are basically based on 2020 interview admit card. Okay, so list देख लेते हैं पहले। जो जनरल आपका जो Admit Card होता है इंटरव्यू का वो आपका, अ, ऐसा आता है जिसमें आपका लिखा होगा interview admit card and medical examination. So here you can, uh, clear your doubt कि जिस बच्चे का, uh, इंटरव्यू होगा उस बच्चे का मेडिकल भी होगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको पहले इंटरव्यू क्लियर करना है उसके बाद मेडिकल होगा, ठीक है। तो ये जो Admit Card है वो बोथ के लिए है, admit card for interview and medical examination. Okay, now इसमें आपको फर्स्ट पॉइंट दिख रहा होगा। First point is your general instructions जो है आपको कैंडिडेट्स को जो दिए गए हैं through this admit card interview. Uh, wearing face mask and carrying hand sanitizer is mandatory. No, no candidate will be allowed entry inside the interview center without face mask and hand sanitizer. ठीक है। Then next point जो आपको मेंशन किया गया है that is you are requested to bring a print out of this admit card and self attest photograph affixed on it. No candidate will be allowed entry without the admit card. So ये जो इंटरव्यू का आपका Admit Card ऐसा आएगा जिसमें आपकी डिटेल्स लिखी होंगी, आपका इंटरव्यू वेन्यू मेंशन किया होगा एंड साथ में जैसे Admit Card में आपका फ़ोटो था ब्लैंक स्पेस, उसमें आपको एक फ़ोटो भी एफिक्स्ड करनी है, पेस्ट करनी है, ठीक है। अब यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको मेंशन में स्पेशली यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है यहाँ पर, अ, जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपको इंटरव्यू के लिए, जैसे Admit Card जब आपका अ, रिटर्न का आएगा तो, तो सीबीटी में आपने कैसा भी फेस मास्क, मास्क आप लगा के गए थे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन इंटरव्यू क्योंकि एक आपका मेडिकल, अ, आर्म्ड हॉस्पिटल में हो रहा है तो उसमें आपको कुछ, you know, अ, कुछ प्रिकॉशंस भी लेके जाने पड़ेंगे अपने साथ। जैसे आपको, अ, कोई सा भी मास्क आप यूज़ नहीं कर सकते, आपको एन नाइन्टी फाइव मास्क ही अलाउ होगा। लास्ट ईयर तो ऐसा ही था क्योंकि जिस बच्चे के पास अगर वो मास्क नहीं था तो ऐसा नहीं है एंट्री नहीं मिली थी, फिर हमें अंदर कैंटीन से हमने ख़रीदा था एन नाइन्टी फाइव मास्क, ठीक है। वैसे मेरे पास तो था, लेकिन फिर भी आपको मैं पहले से ही बता दे रही हूँ कि जो आपको मास्क लेके जाना है, पहन के जाना है, that is only N ninety five. कोई भी आपका प्रिंटेड मास्क है ना, या फिर फाइबर वाला, या फिर जो भी आपका क्लोथ वाला जो मास्क है वो नहीं चलेगा, ठीक है। तो this is very important, आपको एन नाइन्टी फाइव मास्क ही पहन के जाना है फॉर your interview.
ना ये कुछ डिटेल्स हैं, ये कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको मेंशन किए होते हैं आपके इंटरव्यू Admit Card के साथ ही, ठीक है। तो ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो मैंने सेपरेट करके, मतलब ताकि स्क्रीन पर बड़ा दिखे इसलिए ये मैंने सेपरेट कर दिया। ये जो आपका जो पूरा इंटरव्यू का ये जो पिक है वो मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगी, ओके। सो, ये 2020 के इंटरव्यू का Admit Card के साथ जो डॉक्यूमेंट्स आपको मेंशन किए हुए थे वो मैंने यहाँ पर प्रोवाइड किए, तो इसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे क्योंकि पिछले साल का ही ये पुराना, एक साल पुराना ही है, तो ज़्यादा फ़र्क भी नहीं पड़ेगा। जैसे आपने देखा होगा 2019 का जो Admit Card में जो डॉक्यूमेंट्स थे that is quite different from 2020 admit card interview documents, ठीक है। तो इसलिए, इसलिए मैंने रिसेंट प्रोवाइड किया आपको। अब आपको लेके क्या-क्या जाना है यहाँ पर आप देख सकते हो। जो भी डॉक्यूमेंट्स आप लेके जाओगे that should be in original form along with the attached copy. तो जो भी डॉक्यूमेंट्स लाइक आपने जितने भी मेंशन यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स किए हैं इस, इस पेज पर और इस भी पेज पर, तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स ये हैं टोटल नंबरिंग वाइज, तो इसके साथ आपको एक फ़ोटो कॉपी भी लेके जानी है उस पर्टिकुलर ओरिजिनल के साथ डॉक्यूमेंट की, ठीक है। तो पहला आपका है क्लास टेंथ की मार्कशीट आपको लेके जानी है। Then class tenth certificate equivalent to the certificate indicating, indicating the date of birth, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्लास टेंथ की मार्कशीट ही इनफ है आपके डेट ऑफ बर्थ को प्रूव करने के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट लेके जाना है जो कि टीसी है, ये टीसी जो है वो ट्वेल्थ वाली, ठीक है, ट्वेल्थ वाली टीसी। उसके बाद क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट आपको लेके जानी है। क्लास ट्वेल्थ का पास सर्टिफिकेट, अगर आपके पास क्लास ट्वेल्थ पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आ, मेरे साथ तो ऐसा हुआ था, ये जो पासिंग सर्टिफिकेट है ये स्कूल से ही मिलता है जहाँ से आपने ट्वेल्थ किया है। तो मे बी अगर आपने एग्ज़ाम के टाइम, रिजल्ट के टाइम पर ये लेना भूल गए हो तो एक बार अपने स्कूल में जाके पता कर लेना कि क्या मेरा पासिंग सर्टिफिकेट आपके पास है, तो वो दे देंगे, ठीक है। तो पासिंग सर्टिफिकेट होता है वो, वो आपको मिलेगा ट्वेल्थ वाला, ठीक है। तो ट्वेल्थ का आपको पासिंग सर्टिफिकेट चाहिए। उसके बाद माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो आपको ईजिली मिल जाता है रिजल्ट के साथ ही। देन आधार कार्ड जो कि नेशनलिटी प्रूफ करेगा। पहले 2019 में क्या था, उन्होंने सेपरेटली मेंशन किया था कि आपको नेशनलिटी सर्टिफिकेट भी लेके आना है, but nationality certificate is actually the equivalent of Aadhaar card और पैन कार्ड। सो यहाँ पर मेंशन किया है आपको आधार कार्ड, तो आधार कार्ड ही लेके जाना, ऐसा नहीं उसका आप सब्सटीट्यूट कोई लेके जाओ लाइक राशन और पैन कार्ड, ठीक है। तो आधार कार्ड आपको मैंडेटरी है क्योंकि वहाँ पर जब आप फॉर्म, जब आपको डॉक्यूमेंट्स में जो बुकलेट्स दी जाती है आपको मेडिकल और इंटरव्यू को जो बुकलेट्स फिल करने के लिए, तो वहाँ पर आधार कार्ड आपको मेंशन करना पड़ता है, नंबर, आधार नंबर, ठीक है। तो इसलिए आधार कार्ड इंपॉर्टेंट है। उसके बाद nationality certificate and domicile certificate, तो अगर नेशनलिटी सर्टिफिकेट अलग से अगर है तो अच्छा है, वैसे इसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, ज़रूरत भी नहीं है। आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट अगर है तो ये इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, लाइक जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपके प्लेस ऑफ बर्थ को इंडिकेट करता है जहाँ से आप ओरिजिनली बिलोंग करते हो, लाइक अगर आप रहते उत्तराखंड की साइड हो लेकिन मतलब अगर यूपी में रहते हो या फिर है ना किसी भी अदर स्टेट्स में रहते हो, लेकिन आपका जो you know original है, जो डोमिसाइल है जिसे हम मूल निवास बोलते हैं ना, वो सर्टिफिकेट है अगर आपके पास किसी भी अदर स्टेट का तो वो चलेगा क्योंकि आप वहाँ से बिलोंग करते हो, वो ये इंडिकेट करता है, ठीक है। तो नेशनलिटी सर्टिफिकेट तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन डोमिसाइल सर्टिफिकेट इज इंपॉर्टेंट।
उसके बाद जो क्ला-, जो नाइन्थ पॉइंट है that is, uh, gap certificate when there is a gap more than 2 years between passing of 10th and 12th। ये मतलब यहाँ पर ये बोला गया है कि अगर, क्योंकि 10th एंड 12th को कंप्लीट करने में बीच में जो गैप आता है that is approx that is 2 years, ठीक है। तो अगर उस, उसमें ये बोला है कि अगर 2 ईयर्स से ज़्यादा अगर गैप है आपके तो आपको एक सर्टिफिकेट, अ, गैप सर्टिफिकेट चाहिए होगा, ठीक है। That is, uh, that certificate is actually यहाँ पर लिखा है stating the reason of for the gap to be obtained for the from the principal of the office school from where 12th is completed, ठीक है। उसके बाद proof of having the passed as regular certificate, regular candidate to be obtained from school where 12th completed. जहाँ से आपने 12th कंप्लीट किया है वहाँ से आपको ये पासिंग सर्टिफिकेट, ये रेगुलर सर्टिफिकेट लेके जाना है। अब बच्चों को ये डाउट होता है कि एक तो आपको मंगाया गया है पास सर्टिफिकेट और एक आपको मंगाया गया है रेगुलर सर्टिफिकेट, तो दोनों में डिफरेंस क्या है? पासिंग सर्टिफिकेट वो आपका पूरा लाइक जैसे सर्टिफिकेट होता है उस टाइप का होता है, लेकिन जो रेगुलर सर्टिफिकेट होता है वो एज सच कोई सर्टिफिकेट होता नहीं है। आपको ए फोर शीट में, अ, जो भी आप, आप एक एप्लीकेशन टाइप की जैसे लिखते हो ना वैसे लिखना है। आपको ऊपर लिखना है रेगुलर सर्टिफिकेट, आपको अपना नाम लिखना है, ठीक है, अ, आपको उसमें मेंशन करना है अपनी डिटेल्स, अ, क्लास ट्वेल्थ का roll number, your father name and your admission number, ये सब आपको सेंटेंस वाइज ये डिटेल मेंशन करनी है। देन उसके बाद आपको लिखना है कि I am a regular candidate, uh, from this, अ, फलाना ढिमकाना स्कूल, ठीक है, ऐसे करके। उसके बाद जो प्रिंसिपल है वो लास्ट में आपके उसी फॉर्म पर एक सिग्नेचर मार देगी। That is, uh, quite similar to a certificate, लेकिन वो सर्टिफिकेट नहीं है, आपका ए फोर शीट में एक डिक्लेरेशन है कि आपने एज अ रेगुलर सर्टिफिकेट इस स्कूल से पास आउट किया है 12th को, ठीक है। तो प्रिंसिपल का सिग्नेचर होते ही वो रेगुलर सर्टिफिकेट आपका बन जाएगा। तो उस टाइप का एक ऐसे काइंड ऑफ सर्टिफिकेट वो बन जाता है। तो that is the regular candidate certificate. Whereas जो पास सर्टिफिकेट है वो तो आपका प्रॉपर सर्टिफिकेट होता है। उसके बाद, अ, proof of having, uh, passed as a regular candidate to be obtain from school, ये तो सेम पॉइंट हो गया। उसके बाद, अ, candidate for S C S T if applicable, अगर S C S T category से बिलोंग करते हो तो आपके पास वो सर्टिफिकेट होना चाहिए। Okay, then dependent certificate of ex serviceman, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंटरव्यू में इसके आपको 5 से 10 मार्क्स मिल जाते हैं। तो इसलिए अगर आपके पास आपके फादर आर्मी में है या फिर रिटायर्ड है और उसका एक डिपेंडेंट सर्टिफिकेट जो होता है अगर वो है तो that is good. Okay, so dependent certificate of, uh, service और या ex service person from the, uh, competent authority if applicable अगर है तो। Then certificate of proof war widow, ये एक, uh, मतलब जो क्योंकि MNS में, uh, यू नो वॉर विडोज वगैरह डिपेंडेंट ऑफ पर्सनल्स जो किल्ड इन, uh, एक्शंस डिपेंडेंट वो भी अप्लाई करते, तो अगर वो सर्टिफिकेट है तो that is equivalent important for them. Then N C C C certificate, यहाँ पर बच्चों ने काफ़ी पिछली बार भी कमेंट पूछे थे कमेंट्स में कि एन सी सी, अ, जो है, अ, that is mandatory और not. So N C C C certificate है तो वेल एंड गुड, क्योंकि N C C C certificate के आपके 15 मार्क्स होते हैं। अगर आपके पास N C C A certificate है तो that is equals to 5 marks और N C C B certificate है तो that is equal to 10 marks. तो ऐसा नहीं है कि आपके पास सिर्फ N C C C certificate है तभी आप, उसे अप्लाई कर सकते हो या इंटरव्यू में उसे लगा सकते हो। आपके पास जो भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं that is equally important for your interview, because interview के आपको टोटल जो होता है वो दैट इज़ टेन मार्क्स है ना। तो टेन मार्क्स में हंड्रेड, सॉरी टेन मार्क्स बोल रही हूँ, हंड्रेड मार्क्स का आपका इंटरव्यू होता है, तो उसमें आपके N C C C certificate है तो उसके भी मार्क्स आपको मिलेंगे extra, five, A marks A certificate पर और बी सर्टिफिकेट पर ten marks. Now this is not compulsory कि आपके पास N C C C certificate A या बी या फिर एन सी सी होना ज़रूरी है, ऐसा कोई इसमें, अ, इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, कंपलसरी नहीं है। अगर आपके पास एन सी सी सर्टिफिकेट नहीं भी है तो भी कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ऐसा है कि, अ, जैसे हम सोचते हैं कि लाइक हमारे पास कोई, अ, पार्टिसिपेंट्स का या फिर कोई परफॉर्मेंस वाला सर्टिफिकेट या फिर कोई क्लास सर्टिफिकेट या फिर ना फर्स्ट सेकंड प्राइज सर्टिफिकेट नहीं है या फिर N C C C certificate या ए बी सी सर्टिफिकेट इनमें से कुछ भी नहीं है तो हम इंटरव्यू पास आउट नहीं कर सकते, हमारा सिलेक्शन नहीं हो सकता, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत सारे बच्चे हैं जो बिना सर्टिफिकेट के, उनके पास इवन एक सर्टिफिकेट भी नहीं है किसी भी चीज़ का, किसी भी फील्ड से रिलेटेड, स्पोर्ट्स या फिर, अ, पेंटिंग या फिर पार्टिसिपेंट से, तो उनका भी सिलेक्शन हुआ है। So don't worry about that, okay. अब N C C C certificate है तो अच्छी बात है, ए है तब भी आपको पॉइंट्स मिलेंगे, बी है तब भी उसका फ़ायदा है। तो जो भी आपके पास, मैं ये बोलना चाहती हूँ इंटरव्यू में आपके पास जो भी है, लाइक ग्रेजुएशन अगर आपने की है तो ग्रेजुएशन का आप दिखा सकते हो, क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कि वो पूछ लेते हैं कि, आ, आपने आप, आपका इतना गैप क्यों हुआ है, तो अगर नेगेटिव इम्पैक्ट ना पड़े तो और वो क्वेश्चन ना भी पुट करें अगर आपके पास वो सर्टिफिकेट होंगे, लाइक ग्रेजुएशन का कुछ होगा तो ठीक है, लाइक आपने बी ए या बी एस सी की है तो उस केस में तो वो आपको वहाँ पर, अ, अ, थोड़ा इंपॉर्टेंस ये रहेगा, उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, ये चीज़ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये जो सर्टिफिकेट आपसे मांगे हैं, certificate of participates in, uh, sports at school, college, district, state level, national और इंटरनेशनल लेवल इफ एप्लीकेबल। अब यहाँ पर ये जो सर्टिफिकेट्स है, ऐसा नहीं है कि आपने ग्रुप सर्टिफिकेट आप लेके पहुँच गए, नहीं, वो, वो एप्लीकेबल नहीं है। अ, सर्टिफिकेट्स आपके फर्स्ट, सेकंड और थर्ड प्राइज़ वाला सर्टिफिकेट होना चाहिए और इंडिविजुअल परफॉर्मेंस होनी चाहिए उसमें, चाहे वो स्पोर्ट्स में हो चाहे वो किसी भी अदर एक्टिविटीज़ में हो, लेकिन वो इंडिविजुअल सर्टिफिकेट होना चाहिए। एंड थर्ड प्राइज़ तक ये जो सर्टिफिकेट है दैट इज़ वैलिड। अगर आपने किसी, आ, किसी भी इवेंट में पार्टिसिपेट किया है तो अगर उसमें आपको थर्ड प्राइज़ तक मिला है तो that is equally important for your interview, okay. उसके बाद एनी रिलेवेंट सर्टिफिकेट यहाँ पर मेंशन किया है, तो रिलेवेंट सर्टिफिकेट में वही आ जाएगा जो भी आपका, आपको लगता है कि ये सर्टिफिकेट मुझे, अ, मार्क्स या फिर मुझे पॉइंट्स गेन करवा सकता है इंटरव्यू में या फिर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट डाल सकता है, तो वो आप, अ, सर्टिफिकेट लेके जाइए, क्योंकि ले, ले, लेके जाने में कोई इशू नहीं है, ठीक है। पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपको एट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लेके जानी है, क्योंकि ये जो फ़ोटो है वो आपके जहाँ पर आपको बुकलेट्स मिली जाएगी इंटरव्यू वेन्यू पर, अ, दो बुकलेट्स मिलती हैं, एक आपकी मेडिकल की और एक इंटरव्यू की, तो वहाँ पर ये फ़ोटो आपको पेस्ट करनी होती है। तो यहाँ पर मैं मेंशन करना चाहूँगी ग्लू भी लेके जाना अपने साथ, ठीक है।
नाउ ये जो फोर्थ पॉइंट है that is regarding to travelling allowance and dearness allowance. तो ये जो टी ए एंड डी ए आपको अलाउंस मिलेगा that is as per your, uh, जो भी आपके जिस भी आपसे ट्रैवल करके आए हो इंटरव्यू वेन्यू पर, तो उतना आपको खर्चा वहाँ से, हॉस्पिटल uh, की तरफ से आपको प्रोवाइड किया जाएगा। uh, ये तब प्रोवाइड किया जाएगा जब आपका you know जब आपका इंटरव्यू होता है उसी दिन आपको एक टी ए एंड डी ए का फॉर्म मिलता है जिसमें आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी होती है, अलॉन्ग विद जो आपको जिस प्रूफ जो जिससे आप ट्रैवल करके आए हो, लाइक रेलवे की अगर आप सेकंड क्लास से ट्रैवल करके आते हो तभी आपको ये अलाउंस मिलता है, या फिर आप बस की टिकट है आपके पास जो प्रूफ करे कि हाँ आपने जर्नी की है, तो इस हिसाब से वो एज अ प्रूफ आपको वहाँ पर अटैच करनी होती है। तो अगर आपने किसी, किसी के थ्रू आप जर्नी करके आए हो फर्स्ट क्लास रेलवे या फिर सेकेंड क्लास, ठीक है, या फिर आप बस से रेल ट्रे वो करके आए हो, ठीक है, तो उस केस में आपको वो जो टिकट्स है वो वहाँ पर इंपॉर्टेंट है, आपको चाहिए होगी, तो वहाँ पर ये टिकट भी, टिकट भी लेके जाना है ना। टिकट के साथ साथ अपना अकाउंट नंबर, अगर आपके फादर का अकाउंट नंबर है या फिर अपना अकाउंट नंबर है, मतलब बैंक डिटेल्स बेसिकली, तो क्योंकि बैंक की आपको फ्रंट पेज की फ़ोटो भी वहाँ पर चाहिए होती है ट्रैवलिंग, ट्रैवलिंग अलाउंस वाले फॉर्म में आपको पेस्ट करने के लिए, if you want that allowance, ठीक है। तो यहाँ पर ये वैसे ट्रैवलिंग अलाउंस इतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है, मैंने तो इसमें कभी डिटेल्स फिल नहीं की, वो हेल्प करते हैं आपको अगर आपको ये फॉर्म भरना है अलग से, जो टी एंड डी ए का फॉर्म मिलता है, so that is up to you, आपको फिल करना है तो फिल कर सकते हो। लेकिन इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये है कि अपना अकाउंट नंबर लेके जाना, बैंक डिटेल्स एंड बैंक की पासबुक का फ्रंट पेज जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है, फ्रंट पेज लेके जाना, फ्रंट पेज की photo copy, sorry front page फाड़ मत देना, फ्रंट पेज की फ़ोटो कॉपी प्लस आपको क्या लेके जाना है, टिकट्स, है ना, एज अ प्रूफ। तो ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें। नाउ मेडिकल एग्जामिनेशन वही होगा जहाँ आपका इंटरव्यू होगा। तो मेडिकल एग्जामिनेशन में लिखा है you will be subjected to medical examination and will not leave the station till the complete medical examination is over and you are informed of the result of the medical examination. Same day आपको रिजल्ट भी डिक्लेयर किया जाता है कि आप फिट हो या अनफिट हो। हालांकि 2019 में यहाँ पर कुछ अलग चीज़ थी, 2020 में कुछ अलग चीज़ हुई है, तो 2021 में maybe that is up to the venue and hospital कैसे आपको ट्रीट करे या अनफिट अनफिट डिक्लेयर किए या ना ना करे, उसको बताए ना बताए रिजल्ट। क्योंकि 2019 में ऐसा था कि उन्होंने कुछ आपको बताया नहीं था कि आप फिट हो या अनफिट हो। वैसे तो खुद ही पता चल जाता है, लाइक जब हमारा मेडिकल एग्जामिनेशन होता है, है ना, तो हमें खुद ही पता चल जाता है। वैसे इस बार तो हमारे 2019 में तो आपको बुकलेट्स आपके हाथ में ही थी, तो हम देख लेते थे कि हाँ हमें किस चीज़ में फ़िट किया है अनफिट किया है। 2020 में ये जो बुकलेट्स थी वो टोटली MNS ऑफिसर्स के पास रहती थी जो हमें मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए ले जा रही है, तो इसलिए।
हालांकि आपको मेडिकल एग्जामिनेशन में इसमें बताया है कि आपको बता दिया जाएगा कि आप फिट हो या अनफिट हो, तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बता देंगे आपको मेडिकल में अगर आप फिट हो और अनफिट हो। The completion of medical examination will takes place up to 2 to 4 days. Any query or doubt related to the medical examination may be certi-, uh, clarified from the president of medical board. जो आपका बोर्ड बैठेगा, जिसे हम इनिशियल मेडिकल बोर्ड बोलते हैं, आईएमबी, है ना, जब आपका इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू के साथ भी आपको 2 से 4 दिन लग जाते हैं आपका आईएमबी कंप्लीट होने में। तो जो इनिशियल मेडिकल बोर्ड बैठेगा वहाँ पर जो प्रेसिडेंट होंगे वो आपको बताएंगे आप फिट हो या अनफिट हो और किस, अ, कैटेगरी में, किसमें फिट हो और किसमें अनफिट हो, ठीक है। तो 2 से 4 दिन लग जाते हैं, वैसे 2 दिन तो बहुत ही कम है, तीन, मैक्सिमम 3 दिन या फिर 3 से 4 दिन लग ही जाते हैं। अगर बीच में संडे है तो 5 दिन भी आप मान के चलो उस हिसाब से, ठीक है। उसके बाद the final merit list will be prepared on the basis of this online जो सीबीटी हुआ था, सीबीटी एग्जाम एंड इंटरव्यू, है ना। सीबीटी आपका हो जाएगा 150 मार्क्स का और इंटरव्यू आपका टोटल हो जाएगा 100 मार्क्स का, तो आपको ये जो, अ, मार्क्स है वो 250 में से आपको मार्क्स अलॉट किए जाएंगे। उसके बेसिस पर आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी और उसी के बेसिस पर आपको कॉलेजेस अलॉट किए जाएंगे। The candidate will be called for admission based on the final merit and vacancy subjects to the medical fitness. अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आपको आपकी रैंक तो टू फिफ्टी, अ, सॉरी, आपकी जो रैंक है लाइक, अ, अ, जो 220 बच्चे सेलेक्ट होने हैं उसमें आ गई, लेकिन अगर आप मेडिकली अनफिट हो तो आगे वो सीट पोस्टपोन कर दी जाती है, लाइक आगे बच्चों को मिल जाती है, ठीक है। उसके बाद जो सेवेंथ पॉइंट है, any request for change of interview centre, ये तो नहीं हो सकता। उसके बाद you may be, you may not, uh, please note that the admit card does not constitute an offer of the admit card of admission for the B S C nursing. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको लेके जाने हैं। इसका जो, अ, फुल पेज है वो मैं telegram, अ, channel पर पोस्ट कर दूंगी, आपको प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहाँ से वो, अ, फ़ोटो का स्क्रीनशॉट या फिर इमेज सेव कर सकते हो। ओके, अगर कुछ भी डाउट है इससे रिगार्डिंग, ये ऐसे एक डाउट बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइक जो बच्चे ये सोचते हैं कि मतलब हम ग्रेजुएशन कर रहे हैं या ग्रेजुएशन कर चुके हैं या फिर स्टार्टिंग ईयर ऑफ ग्रेजुएशन है, फर्स्ट और सेकेंड ईयर, एंड टीसी नहीं है, तो टीसी आपको you know school एक और प्रोवाइड कर देता है इन केस, मुझे तो ऐसा लगता है क्योंकि मुझे प्रोवाइड कर दी गई थी। तो टीसी तो आपको एक और ओरिजिनल मिल जाएगी, क्योंकि टीसी आपको ओरिजिनल ही चाहिए, है ना, फोटो स्टेट नहीं चलेगा। तो उस केस में देख लेना, जैसे स्कूल से आपने ट्वेल्थ किया है वहाँ से आपको मिल जाएगा। और ये कंप्लीट जो इंटरव्यू का जो डॉक्यूमेंट, अ, डॉक्यूमेंट की लिस्ट है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगी till Sunday. Okay, if you have any doubt regarding this interview documents, let me know in the comment box, and, uh, soon I'll provide you video on medical examination कि medical examination का exact procedure क्या है, क्या-क्या आपकी चीज़ें जो है medical में कैसे work करती हैं, क्या-क्या चीज़ें आपकी check होती हैं, है ना, तो वो सारी चीज़ें हम medical वाले, अ, वीडियो में provide करूँगी। Okay, so thank you so much.